तो दोस्तों आप भी एक मेरी तरह C S C B L C S C संचालक। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा एनएसडीएल का नया सर्विस के बारे में दोस्तों, जिसके थ्रू हम जो कि किसी भी कस्टमर का, किसी भी सिटीजन का जो कि एक घंटा या डेढ़ घंटा में जो कि बायोमेट्रिक के थ्रू दोस्तों हम जो कि pan card बना के उनको दे पाएंगे। जो कि एक एक लोगों को इंस्टेंट pan card की जरूरत होती है तो दोस्तों उनको हम जो कि फट से pan card apply करके दे पाएंगे। तो दोस्तों ये सर्विस बहुत दिन से अवेलेबल है दोस्तों, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं, बहुत ऐसे CSC के लिए जिनको जो कि पता भी नहीं है और पता है तो वो लोग यूज कर नहीं पा रहे। तो दोस्तों आज मैं वो प्रोसेस बताऊंगा कैसे आप जो कि उस वाली सर्विस को यूज करके जल्दी से जल्दी pan card बना के अपने कस्टमर को दे पाओगे, वो भी बायोमेट्रिक के थ्रू। ना कोई आपको ओटीपी लगेगा, ना आपको जो कि एक दो दिन का टाइम लगेगा, बस आपको इंस्टेंट आपका pan card जो कि आपका जो कि कंप्यूटर पर निकल के आ जाएगा, वो भी CSC NSDL की सर्विस के थ्रू। दोस्तों हमें दो फायदा है, एक तो ई pan card मिल जाती है और दूसरा जो कि दोस्तों हमें फिजिकल pan card भी कुछ दिन के बाद जो कि बाय पोस्ट हमारे घर तक, मतलब जो भी कस्टमर होगा उस घर तक जो कि पहुंच जाती है। जब भी आप इस पोर्टल पर काम करने के लिए आ रहे हैं तो दोस्तों आपको डायरेक्ट जो कि डिजिटल पोर्टल के थ्रू आपको नहीं आना है, क्योंकि वहां पर आने से हमें लॉगिन करने में प्रॉब्लम आती है, दिक्कत आती है। मैं आपको अभी मैं आपको जो कि एक बार दिखा देता हूं, जो कि यहाँ पर एनएसडीएल आपको लिखना है और जैसे ही आप जो कि पान सर्विस पर आते हो तो दोस्तों यहाँ पर कुछ इस टाइप का प्रॉब्लम आती है और लॉगिन करने में हमें जो कि कभी-कभी यहाँ पर प्रॉब्लम आती है। यहाँ पर देख सकते हो अफसोस something want to wrong, you are not authorise, कुछ इस टाइप का एरर आती है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, सीधी सी आपको जो कि सीधे गूगल पर आना है और यहाँ पर आपको लिखना है C S C N S D L। यहाँ पर कुछ इस टाइप से लिखने से दोस्तों आपको जो कि कुछ इस टाइप का पेज आपके सामने डैशबोर्ड खोल के आ जाती है। तो यहाँ पर हमें लॉगिन यूज डिजिटल सेवा कनेक्ट पर हमें क्लिक कर लेना है और जो भी हमारा आईडी पासवर्ड कैप्चा वगैरह मांगती है हमें वहां पर फिल करके दोस्तों सीधे साइन इन पर हमें क्लिक कर लेना है। तो हमारे सामने कुछ इस टाइप का वेबसाइट जो कि डैशबोर्ड खोल के आ जाती है। यहाँ पर हमें जो कि वो बायोमेट्रिक के थ्रू या फिंगरप्रिंट के थ्रू हम जो कि pan card किसी का भी अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमें सीधी सी जो कि सिलेक्ट एप्लीकेशन टाइप जो ऑप्शन आ जाती है वहां पर हमें पान सिटीजन जो कि सिलेक्ट कर लेना है। उसका दोस्तों यहाँ पर कैटेगरी पर इंडिविजुअल हमें सिलेक्ट करना है और पान टाइप पर दोस्तों मैंने बोला था आपको एक ई पान आती है और जो कि फिजिकल पान आती है। तो दोस्तों हमें फिजिकल pan card और ई pan card जो स्लैश दिया गया वो वाला हमें सिलेक्ट करना है, क्योंकि कुछ दिन के बाद जो कस्टमर का घर तक जो कि वो वाला pan card पहुंच जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी आधार कार्ड में जिस स्पेलिंग है उस स्पेलिंग से हमें जो कि यहाँ पर नेम फिल कर लेना है। उसके बाद सेम वो आधार कार्ड का डेट ऑफ बर्थ जो है वो आपको यहाँ पर दे देना है, सेम उसी कस्टमर का मोबाइल नंबर देना है और सेम उसी कस्टमर का मेल आईडी हमें वहां पर फिल कर लेना है। अब कुछ फिल करने के बाद दोस्तों हमें जो कि यहाँ पर एक टिक मार्क को टिक करने के लिए पड़ती है। उसके बाद दोस्तों हमें जो कि सबमिट वाला जो ऑप्शन है हमें वहां पर सबमिट कर देना है। जैसे हम सबमिट कर देते हैं दोस्तों कुछ इस टाइप का हमें जो कि एक्नॉलेजमेंट रिसीव हो जाता है, उसका जो कि कितना पैसा लगेगा, कितना क्या कटेगा, सब कुछ यहाँ पर शो हो जाता है दोस्तों। यहाँ पर हमें जो कि कुछ पेमेंट जो कि हमें पे करने के लिए पड़ती है हमारा CSC वॉलेट से। ओनली ई pan card के लिए अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आपको सेवेंटी टू रुपये जो कि आपके वॉलेट से डिटेक्ट होगा, जो कि मैंने बैक किया और सेवेंटी टू रुपये मैंने डिटेक्ट कर रहा हूँ अभी। प्रोसीड पे पर क्लिक करने से हमें जो कि हमारा वॉलेट पर रिडायरेक्ट कर देगा। पहले हमारा आईडी पासवर्ड मांगेगा, वहां पर पासवर्ड दे देना और कुछ हमारा कमीशन रख के दोस्तों सिक्सटी टू रुपीज वन मतलब ट्वेल्व पैसा हमारा जो कि कुछ डिटेक्ट होता है हमारा वॉलेट से। तो मैंने जो कि मेरा वॉलेट का यहाँ पर पिन डाल देता हूँ, जो भी मेरा पिन है उसके बाद आपको जो कि पे ऑप्शन पर पे कर लेना है और आपका जो कि पेमेंट सक्सेसफुल हो जाती है और आपको जो कि प्रोसीड टू NSDL पोर्टल पर आपको जो कि रिडायरेक्ट कर दिया जाता है, जो कि यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलती है, वहाँ पर क्लिक करने के बाद जो कि हम रिडायरेक्ट हो जाते हैं। उसका दोस्तों यहाँ पर हमें एक जो कि फॉर्म खोल के आ जाती है, जिसके थ्रू हमें कुछ थोड़ा बहुत हमें जो कि श्रीमती जो भी है कुमारी है, हमें जो कि थोड़ी बहुत जो कि उसे फिल करने के लिए पड़ेगा। वो टिक मार वाला ऑप्शन दिया गया, टिक करके हमें सबमिट कर लेना है। ई के वाई सी वेबसाइट पर हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाता है, जो कि यहाँ पर देख सकते हो ई के वाई सी असिस्टेंट मोड यहाँ पर लिख के आ गई है। और पेरेंट का डिटेल मांगती है, जो कि उनका फादर का या मदर का नेम जो भी आप देना चाहते हो दे सकते हो। यहाँ पर उनका फादर का नाम देके दोस्तों आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। उसका दोस्तों यहाँ पर जो कि कुछ पूछा जाता है, whether physical PAN card is required, yes और नो पर वहां पर पूछा जाता है, तो आपको नो तो नो करना है, यस तो यस करना है। उसका दोस्तों ये pan card जो कि आपको नो इनकम या इनकम कर रहे हैं उनको पूछ के जो कि यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसका दोस्तों आपको नीचे आना है, थोड़ी बहुत यहाँ पर जो कि आई स्टडी कोड जो भी होता है वो आपको थोड़ी बहुत जो कि इंडिया वगैरह वगैरह आपको फिल कर लेना है। जो भी मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद नीचे आना है, थोड़ी बहुत ऑफिस एड्रेस आपको फिल करके दोस्तों नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर लेना है। कुछ इस टाइप का ऑप्शन खोल के आ जाते हैं दोस्तों। यहाँ पर एरिया कोड एओ टाइप यहाँ पर जो कि मांगा जाता है, तो दोस्तों आपको कोई चिंता करने की बात नहीं है। नीचे आना है, इंडियन सिटीजन पर टिक मार्क करना है और अपना जो कि जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट करके दोस्तों आपका जो भी सिटी है यहाँ पर आपको सिटी सिलेक्ट कर लेना है और नीचे आपका जो कि एरिया कोड एओ जो भी जो कि यहाँ पर खोल के दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको बी बी एन जो भी लिख जाता है वहाँ पर बी बी एन आपको डाल देना है और जो भी आपका जो कि ए ओ है वो आपको यहाँ पर दे देना है और यहाँ पर जो भी रेंज कोड है वो आपको यहाँ पर दे के ए ओ नंबर जो कि जो भी होता है यहाँ पर नाइन फोर जो मैंने देखा गया वो आपको दे के दोस्तों आपको यहाँ पर जो कि प्लस का नेम दे देना है जिस प्लस में आप जो कि अप्लाई कर रहे हो। और उसके बाद दोस्तों आपको जो कि सीधे सबमिट वाला बटन पर आपको क्लिक कर लेना है। और दोस्तों फाइनली हमें सबमिट करने के बाद कुछ इस टाइप का हमें फॉर्म जो कि प्रीव्यू देखने के लिए आ जाती है। सब कुछ सही है तो दोस्तों आप कंफर्म पर क्लिक कर सकते हो और गलत है तो दोस्तों यहाँ पर आप एडिट वाला ऑप्शन दिया गया है, एडिट पर क्लिक करके जो कि आप जो कि उसमें कुछ बदलाव कर सकते हो। तो हमारा सब कुछ सही है, हमने कंफर्म पर क्लिक कर दिया दोस्तों। उसके बाद वहां पर जो कि लोडिंग हो गया और ई के वाई सी असिस्टेंट जो कि मोड पर चला गया। यहाँ पर देख सकते हो उनके आधार कार्ड में जो कि मोबाइल नंबर लिंक है तो दोस्तों ओटीपी की बेस के थ्रू जो कि ई केवाईसी हो जाएगा। और दूसरा जो ऑप्शन है यहाँ पर देख सकते हो बायोमेट्रिक वेज ई केवाईसी, हमारे पास जो कि पहले से हमने बायोमेट्रिक जो कि कनेक्ट करके रखा है, इस टाइप का ऑप्शन खोल के आ गया है। यहाँ पर हमें जो कि कौन सी बायोमेट्रिक हमने जो कि कनेक्ट करके रखा है वो वाला हमें सिलेक्ट करने के लिए पड़ती है, जो कि मोर्फो हो गया, मोर्फो लोकल होस्ट हो गया और प्रिसिशन हो गया और मंत्रा हो गया। दोस्तों ये जो कि एक दो तीन चार डिवाइस यहाँ पर काम करते हैं। तो दोस्तों मैंने जो कि मंत्रा जो कि अभी कनेक्ट कर रहा हूँ, मैं देख सकते हो मेरा जो कि आरडी सर्विस डिस्कवर सक्सेसफुली लेके आ गया। यहाँ पर मैंने सबमिट बटन पर क्लिक कर दिया दोस्तों। तो फिलहाल दोस्तों मेरे यहाँ पर जो कि वो कस्टमर नहीं है, मैंने आपको जो कि वाला प्रोसेस दिखाने के लिए वाला वीडियो मैंने बनाया था और मैंने वहां पर पैसा भी कटवाया दोस्तों। अभी के लिए मैं दोस्तों आपको ये वाला कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बता रहा था कि कैसे क्या जो कि एनएसडीएल के थ्रू जो कि हम CSC के थ्रू हम बायोमेट्रिक के थ्रू हम जो कि किसी को भी एक घंटा में pan card दिला सकते हैं, उसका प्रोसेस मैंने दिखाया दोस्तों। आई का प्रोसेस मैं दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि मेरे पास वो वाला कस्टमर नहीं है और मेरा जो कि पहले से pan card बन चुका है तो मैं बना नहीं सकता हूं। तो आपको भी pan card किसी का बनाना है तो दोस्तों कुछ इस टाइप का प्रोसेस में आप जो कि स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करके आप बना सकते हो। कुछ ही घंटा में आप उससे जो कि pan card दिला सकते हो उसी कस्टमर को जिनको जरूरत है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो दोस्तों दबा के लाइक कीजिए और चैनल में पहली बार है तो दोस्तों कुछ इस तरह का नया नया इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए वो लाल करके बताऊं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकॉन है उसे ऑन कीजिए। जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले आपके पास आएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में। आज के लिए टाटा एंड बाय बाय, जय हिंद।